हलो दोस्तों स्वागत है आपका study for India पे UPPCS pre 2019 के question paper के answer की first part हमने upload कर दी है second part जो है यहाँ पर हम आपको provide करा रहे है 51 to 100 questions तक तो आए श्टार्ट करते हैं यहाँ पर 51 यह C series का paper है 51 ने किस ने कहा था कि भारत एक अर्ध संगहात्मक राज है यानि अर्ध संगी राज है तो यहाँ पर केसी वीहर ने कहा था कि अर्ध संगी राज है next question है 52 के राश्टी समाजिक साहता कारिकरम में गरीबी रेखा से नीचे यानि की below poverty line BPL के नीचे निम्न कारिकरम में समलित नहीं है तो देखें यहाँ पर राश्टी परिवार लाव कारिकरम यह भी शामिल नहीं है यहाँ पर अनपूड़ा भी नहीं शामिल है महिला किशान ससतिकर्ड योजना भी शामिल नहीं है actually में यह है NSAP जिसके जो 15 अगस 1995 को 15 अगस 1995 को श्टार्ट किया गया था इसमें जो क्या-क्या शामिल है वो चीज़े हम आपको बतादे रहे इसमें aged person के लिए शामिल है वीडो यानि विद्वाओं के लिए शामिल किया गया है deep-sabled person इसी तरह etc कई चीजों को शामिल किया गया है भारत समीधान 26 January 1950 में लागो हुआ था जम्मो कस्मील का जो समीधान लागो हुआ था और 1957 में लागो हुआ था ये बिल्कुल क्लियर है कलानुक्रब में लगाएंगे तो 1,2,3,4 जो इसका right answer हो जाए यानि शी option बिल्कुल right है नेक्स्ट है आपका कथन कारड है कि केंदरी कानूनों को का सामवी धानिक वैदता के सम्मन्द में भारत का सरोच नयाले की अनन अधिकारता है बिल्कुल right है अगर कोई कानून बनाई जाती है संससे तो उसकी judicial review करने की power 137 के according जो है सुप्रीम कोट को है सरोच नयाले भारती समिधान का संरच्छक है बिल्कुल संरच्छक है तो कथन औकारड बिल्कुल सही है और इसकी सही व्याक्ष्या भी है नेक्स्ट है आपका 55 कि भारत में राष्टी पंचाइती राज दिवस मनाया जाता है या 24 अप्रैल को मनाया जाता है नेक्स्ट क्यूशन है 56 के 52 समिधान संसोधन दारा किस अनुश्यत के माध्यम से स्रामिको के प्रबंधन में भागेदारी सुनिश्यत की गई है नेक्स्ट क्यूशन है बारती समिधान के अनुश्यत देख सोब आसर या आई आटिकल 162 में क्या है ता राजी के कारिपाल का शक्ती का विस्तार जो है आर्टिकल 162 में डी ऑप्शन इसका राइट है नेक्स्ट 59 नेमलिकीत में से किस मंदिर को विधर्व के खजुराहों के रूप में जाना जाता है ये हमें नहीं मिल पाया अभी 59 के इसको सर्च करके बताईएगा देगे नेक्स्ट क्यूशन मिलान करने वाला है तुफान है हरिकेन अगस सित्मबर 2019 में आया थे सरवादी प्रभावीत देश कौन कौन से है डोरियन बहामास में आया था ये उससे है हेगी बीज जो है जापान में है लेकिमा चीन में है मिटाग जो है जेजू दचिर कोरिया इस तरीके से 1423 यानि कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा नेक्स्ट है आपका ये भी करेंट अफेर से अक्टूबर 2019 में भारत ने अपना किस अफरीकी देश में अपना उच्चायोग इस्थापित किया है तो गीनी में यानि गीनिया में कौनाकरी इसकी कैपिटल है यहाँ पर इसने अपना कमिशन हाई कमिशन जो है 2019 पुस्तक गर्ल वीमेन अदर के लेखी का कौन है तो बर्नाडीन इवारिस्तो जो है इस पुस्तक की लेखे था जो बुकर प्राइजन को 2019 में मिला था नेक्स्ट है विसमाईला एककल बैटमिंटन मुकाबले में भारत को पहला सौड़ पदक दिलाने वाली पीबी पर्दित विदूत परियुजरा का उधगाटन यहां पर किया है बुटान में नेक्स्ट है 66 निमलिखित में से कौन सा एक दुनिया का 100% जैविक राज है और्गनिक स्टेट तो सिक्की में भारत का 100% जैविक राज घोशित किया गया है नेक्स्ट क्योशन आपका चित्रा या किस खेल से संबंदित है तो यह शोट-पूट से खेल से संबंदित है यानि की गोला फेकने से सव्यूत राज जल्वाई का रिवाई सलमेलन 2019 का आयो जैन्यों में निए नियोएर्क में किया था माना औहऊर में पालिष किये हुए चावल के उप्योःक से कान सारोग हो दिखान देना है कि सुमेलित नहीं है, विटामिन B6 धान के चोकर में होता है, B2 कार्ड युक्त यकृत तेल में होता है, विटामिनी गहूं अंकुर तेल, विटामिन के अलफा अलफा ये जो है सुमेलित नहीं है, D-option इसका राइट होगा, यहां पे देखिये कफन कारण द लगा देते हैं इसको एंसर आपको पता होगा तो हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे 73 क्यूस्चन है केवलार यह सिंतेसाइस्ट फाइवर है जिंक फास्पाइड रोडेंटी साइड है क्योंकि चुहे का विश होता है जिंक फास्पाइड इसके बाद टेक्सॉल पर कुछ समय पस्चात गायब हो जाता है जैसे कपूर है नेप्थलीन है सुस्क बर्फ है इस पर इघटना को हम सब्लीमेशन करते ही यानि कि उर्द पातन 75 क्यूस्चन है कि प्रकास उर्जा का अप्टिकल फाइबर में संचरन निम्लांकित घटना के अनुप्रियोग द् जाता टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन होता है पुड आंतरिक परावरतन नेश्ट क्यूस्चन 76 इंजाइमों के संदर में निम्ले से कौन सा कथन सही है वे बायो कैटलिस्ट होते हैं बिल्कुल वे सरीर में उसी स्थान पर कारे करते हैं जहां वे उत्पादित होते हैं य नेश्ट है आपका मा का दूद नौजात को लगबस संपूर हार प्रतान करता किन्तु इसमें निम्लिखित का अभाव होता है तो यह इसका थोड़ा सा में डाउट है तो इसको आप कमेंड बाक्स में बताईएगा नेश्ट है 78 निम्लिखित पदार्थों में से उनके पहल सबसे लास्ट में गर देखा जाए तो ग्रैफिण ही है तो ग्रैफिन सबसे लास्ट में आएगा तो इसका ड की बिल्कुर रैइट है he करते हैं 80 नंबर का क्यूश्य नहीं यह नेश्ट 81 गहरी कारबन वेशाला यह हमें नहीं मिला है इसको हम छोड़ देते हैं नेश्ट 82 निमलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है कोटेजेना प्रोटकाल बाईयो सैप्टी रिलेटेड है स्टाखोम समेलि के प्रजाती सरवाधि शंख्यां पाई जाते हैं तितलिया कम नहीं रज सकती हैं क्योंकि दुरूव की तरब जाएंगे तितलिया जो है वहाँ पे खतम हो जाएंगे तितलिया वहाँ दिखेंगे नहीं इसलिए इनको जो है एवरेश टमप्रेचर की आउशक्ता होती इसलिए ए आर दोनों सही है और एक जो है एकी सही व्याक्या है 84 है पारिसितिक तंत्र में एक पोशी अस्तर से दुसरे पोशी अस्तर इसानद यह लिंडे मान का 10% नियम है तो धिरे दिरे उर्जा जो है जैसे ट्रांसफर होती है वो 10% लॉस होती जाती है तो घटती है बी आप्शन इसका राइट होगा 85 नंबर क्यूस्चन निम्लिखित में से कौन सा जैविक नैट्रोजन निधारड करता है तो ब्लू ग्रीन एलगी जो है जैविक नैट्रोजन का निधारड करता है 86 question ने स्मॉग पुछा है कि स्मॉग जो धुमा होता है वस्य कुरूप से वायमंडल निम्री की किसकी उपस्तिक कारण होता है तो नाइट्रोजन और सल्फर डायकसाइड का मिक्स्यर होता है इसकी उपस्तिक के कारण जो है स्मॉग बनते हैं नेस्ट 87 ग्लोबल 500 पुरुसकार किसके द्वारा दिया जाता है युनाइटे नेशन इन्वार्मेंटल प्रोग्राम के द्वारा दिया जाता है और यह पर्यावरा इन्वार्मेंट कंजर्वेशन से रिलेटेड यानि बी ओप्शन इसका बिल्कुर राइट होगा तो पस्चिमी घाड जो हमारा है सबसे अधिक बायो डावर्सिटी जो है वहीं पर रिच बायो डावर्सिटी सबसे अधिक वहीं पाई जाती है तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा 90 क्योशन निम लिखित में सब कौन सा भारत में सतत्विकास लच्छो के कारियानवन के लिए एक नोडल संसता है तो सतत्विकास जो SDZ प्रोग्राम है इसके लिए ससनेबल डेलप्मेंट गोल इसके लिए नीती आयोग जो है नोडल एजनसी है नेक्स्ट है लगु उद्योग के लिए बनी निमन समयतियों को कालानुकरम को व्यश्थित कीजिए अभी हाला कि इसको अभी हम खोज नहीं पाए हैं यह सभी समयतियां जो है लगु उद्योग यानि के MSME से रिलेटेड है इसको जो है अभी हम करम में बता देंगे की क्या है नेक्स्ट है आपका 92 क्योशन है कि यह भी कारिक्राम है वर्स है तो ICDS जो है 1975 related है इसके अलावा जो है राष्टी ग्रामिट स्वास्त मिस्टन जो एने चारा माई थी वो 2005 में आई थी तो D का तीसरा और B का पहला इससे आप मिला लेंगे तो C option बिल्कुल राइट हो जाएगा नेक्स्ट क्योशन है 93 कतन कारड का है हाली के वर्षों में भारत में महिलाओं के लिए स्रम की भागेदारी की दर में तेजी से गिरावट आई है तो कतन इसका बिल्कुल राइट है कारड है पारिवारी काय में सुधार है वन सिच्छा में बिल्धी ने कारड राइट है जो जनसंखिया वो डिपिंडेंसी है तो डिपिंडेंसी रेशियो घट रहा है क्योंकि वर्तमान में देखेंगे इंडिया में 15-59 की जो जनसंक्या सा पेचता है वो अधीक है इस वज़े से डिपेंडेंसी रेशियो घट रहा है तो इसका राइट एंसर C हो जाएगा Next is 96 समृष्धि की सीमा यानिकी Limit to Growth किसके द्वारप प्रतिपादित की गई है Limit to Growth जो है ये Club अफ रोम के द्वाराप प्रतिपादित की गई है इसका राइट एंसर E होगा नेक्स्ट क्यूशन है 97 के वर्ष के अधिकांस हिस्से में बेरोजगार रहने वाले वेक्तियों की संख्या को कहा जाता है तो ये यूजवल स्टेटस अनिम्प्लाइमेंट समानिसिती की बेरोजगारी इसका राइट एंसर होगा नेक्स्ट 98 कार्पोरेट समाजिक उत्तरदाईत जिसे हम कार्पोरेट सोसल रिस्पोंसबिल्टी कहते हैं संदर में कौन सा कथन सही है ये दिखिए कंपनी एक्ट 2014 ने CSR को अनिवार बना दिया कि कंपनीों को CSR जो है अनिवार रूप से खर्च करना होगा 2% मिनिमम्म 2% है यहाँ पर 1% इस वज़े से यह इस्टेटमेंट गलत हो जाएगा तो इसका केवल 1 इस्टेटमेंट साही है 99 question है कि जीवन की भौती गुडवत्ता सुचकांग PQLI किसके द्वारे विक्सित किया गया है तो इसका option जो होगा यह बिल्कुल राइट होगा Next है आपका भारत का basic book सुचकांग Global Hunger Index 2017 में क्या इस्थान है देखे 2017 का पूछा गया है 2018 का भी GHI आ गया 2019 का भी GHI आ गया हमको लग रहा 2-3 महिने में 2020 का भी GHI आ जाएगा पूछा गया है 2017 का था हला कि इसका 100 जो है राइट एंसर है 2018 में 101 था sorry 103 था 2019 का जो आया था 102 था इसके पहले जो है 100 था तो 102 था option में है यह नहीं तो 2019 और हटी गया है तो इसका राइट एंसर हंडेड है GHI 2017 है तो एंडेक से एक ही question आया थे वो भी 2017 से पूछा गया था finally यह दोस्तों second part में हमने 50 question cover कर दिये हैं third part में आपका last part में पूरा answer की cover हो जाएगा 99.99% जो ही question हमने सही बताए है यहाँ पर और बाकी net से भी search किये हैं Google से भी बाकी कुछ प्रमाड़िक पुस्तों से भी खोजा गया है तो अब answer की को लेके authentic रहिएगा next part बहुत जल प्रोवाइड कराएंगे मिलते ने श्टूडियों तब तो लिए बहुत बहुत धन्यबाद